इस वीडियो में मैं आपको द्वारका एक्सप्रेसवे के पैकेज थ्री में जो अंडरपास का काम चल रहा है sector 102, sector 102A, sector 104 और sector 101 के पास, उसके बारे में बताने वाला हूँ। उसका क्या टाइमलाइन होगा, क्या काम चल रहा है आज के डेट में, कितना काम हो गया है, कितना काम बचा है, वो सब कुछ आपको बताने वाला हूँ। बेसिकली ये वो इंटरसेक्शन है द्वारका एक्सप्रेसवे का और ये वो अंडरपास है। यहाँ से अगर हम इस डायरेक्शन में जाते हैं तो 5.8 किलोमीटर्स के बाद हीरो होंडा चौक आ जाता है। यहाँ से अगर हम इस डायरेक्शन में जाते हैं तो एक किलोमीटर के बाद अपर द्वारका एक्सप्रेसवे आ जाता है। यहाँ से अगर हम इस डायरेक्शन में जाते हैं तो लगभग 7.9 किलोमीटर्स के बाद दिल्ली गुड़गांव का बॉर्डर आ जाता है। तो इस इंटरसेक्शन में क्या-क्या काम चल रहा है और इसका क्या टाइमलाइन है, ये सब कुछ आपको बताने वाला हूँ। पूरे द्वारका एक्सप्रेसवे का जो चप्पा चप्पा या जितने भी रेसिडेंशियल और कमर्शियल प्रोजेक्ट्स हैं यहाँ पे, मुझे एक एक प्रोजेक्ट का इन एंड आउट पता है, उनके प्रॉस एंड कॉन सब कुछ पता है। इसी वजह से जो मेरे व्यूअर्स हैं या मेरे फ्रेंड्स हैं या मेरे फैमिली मेम्बर्स हैं, जब मेरे पास आकर मुझसे सलाह मांगते हैं तो मेरी यही कोशिश होती है कि उनकी इन्वेस्टमेंट किसी गलत प्रोजेक्ट में ना हो जाए जहाँ पे बहुत सारे इशूज़ हो और बाद में उन्हें पछतावा हो। अगर आप भी यहाँ इन्वेस्ट करने का सोच रहे हैं तो आप मुझसे बात कर सकते हैं। नीचे मेरा नंबर दिया हुआ है, आप चाहें तो मुझे व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं या मुझे कॉल कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपको सारे प्रॉस एंड कॉन्स बताऊं ताकि आपको एक ऑथेंटिकेटेड और सही जानकारी मिले प्रोजेक्ट के बारे में, ताकि आप सही से डिसाइड कर सकें। और अगर इस वीडियो में मुझे बहुत अच्छा रिस्पांस मिलता है तो नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखाऊंगा हीरो होंडा चौक का, यानी कि हम इस पोर्शन से उमंग भारद्वाज चौक तक जो जीएमडीए अलाइनमेंट बना रही है अपना, उसमें कितना काम हो गया है, कितना काम बचा है, वो पोर्शन आपको दिखाऊंगा और उसका टाइमलाइन भी बताऊंगा। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो sector 101 में एक मेट्रो स्टेशन भी प्लान्ड है जो ओल्ड गुड़गांव के अलाइनमेंट में आता है। जब उसका काम शुरू होगा तो उसके बारे में बताऊंगा। आइए वीडियो देखते हैं। इस समय मैं sector 104 और 101 के इंटरसेक्शन के पास हूँ और सामने अगर आप देखें तो लेफ्ट हैंड साइड में sector 102 है और राइट हैंड साइड में जो आपको पूरा एरिया दिख रहा है वो sector 102A है। यहाँ से मैं दिल्ली की तरफ मुड़ रहा हूँ। यहाँ से अगर मैं दिल्ली गुड़गांव के बॉर्डर की बात करूँ तो वो लगभग 7.9 किलोमीटर है एग्जैक्टली इस पॉइंट से। और यहाँ से अगर शिव मूर्ति की बात करूँ, जो पैकेज वन जहाँ से शुरू होता है, वो 17.6 किलोमीटर्स है एग्जैक्टली इस पॉइंट से। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो फ्लाईओवर बन रहा है लेफ्ट हैंड साइड में और इसके आगे रैम्प बन रहा है। अगर आप दिल्ली की तरफ से आ रहे हैं तो रैम्प के थ्रू इसी फ्लाईओवर पे चढ़ेंगे, ये सर्विस फ्लाईओवर है। और आगे आपको जो ऑरेंज कलर का स्ट्रक्चर दिख रहा है वो लॉन्चर है और लॉन्चर के थ्रू वहाँ पे एलिवेटेड रास्ते का काम चल रहा है, मेन कैरेजवे का। यहाँ ये जो पूरा पोर्शन है ये sector 104 है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मिट्टी से रास्ते को लेवल भी किया जा रहा है। यहाँ पे एक्सेस जो एक्सकेवेशन हुआ था उसको मिट्टी को यहाँ पे साथ साथ में लेवल भी करते जा रहे हैं एक्सकेवेशन के बाद। अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो वाटर टेबल जो इस एरिया का है काफ़ी हाई है, स्पेशली sector 104 का ये एरिया और sector 101, यानी कि यहाँ से राइट हैंड साइड अगर आप देखते हैं, आपको सड़क नज़र आ रही है सामने, इसके राइट हैंड साइड में जो एरिया है sector 101, यहाँ पे वाटर टेबल बहुत हाई है और इसके आसपास के जो एरियाज़ हैं वहाँ पे भी वाटर टेबल हाई है। तो अगर आप यहाँ पे घर लेने का सोच रहे हैं तो एक बार मुझसे सलाह ज़रूर कर लें घर लेने से पहले।
इस डायरेक्शन से अगर आप स्ट्रेट जाते हैं तो 3.6 किलोमीटर का जो स्ट्रेच है हीरो होंडा जाने तक वो जीएमडीए बना रही है और टोटल जो इसका लेंथ है वो 5.8 किलोमीटर्स का है। और यहाँ से गुड़गांव की तरफ जाते हैं तो 3.36 किलोमीटर के बाद बसई का रेलवे ब्रिज आ जाता है। गुड़गांव पटौदी रेवाड़ी नेशनल हाईवे का जो नया अलाइनमेंट है वो 4.7 किलोमीटर्स के बाद आता है। ओल्ड पटौदी रोड जो है वो 5.7 किलोमीटर्स के बाद आता है। ट्रम्पेट फ्लाईओवर जो है वो 7.26 किलोमीटर के बाद आता है इस जगह से। और जो मेन क्लोवर लीफ फ्लाईओवर पे एन एच एट है या एन एच फोर्टी एट वो 10.2 किलोमीटर्स एग्जैक्टली इस पॉइंट से। अब जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जो अंडरपास है sector 102, 102A, sector 104 और sector 101 के पास जो सामने आप देख रहे हैं, ये अंडरपास में कितना काम हो गया है इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो एक तरफ सामने की तरफ यानी sector 104 की तरफ यहाँ पे तो सर्विस फ्लाईओवर्स का काम शुरू हो गया। नीचे अगर आपको दिखाऊं तो जो मेन कैरेजवे है द्वारका एक्सप्रेसवे का, सरफेस रोड का, उसके बाद जितने भी एक्स्ट्रा जो डिगिंग की गई थी या जितने भी मिट्टी निकली थी गड्ढा करने के बाद या एक्सकेवेशन करने के बाद, उनको दोनों ही तरफ अगर आप देखेंगे तो रास्ता है, उसके बीच में एक नाला है और नाले के बाद जितना भी एरिया देख रहे हैं आप, इसको आगे तक लेवल कर दिया जा रहा है। एक तरीके से आप देखिए तो रोड जैसा ही लग रहा है, बट ये एक्चुअल में रोड है नहीं। यहाँ से जैसा कि मैंने आपको बताया कि दिल्ली गुड़गांव का बॉर्डर 7.9 किलोमीटर्स है और सामने अगर आप देखें तो जो आपको लॉन्चर दिख रहा है, मैं उसके पास आपको ले जाकर दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे जितने भी पिलर्स हैं, पिलर्स ऑलरेडी बन गए हैं, उसमें पियर कैप भी बन गया है। राइट हैंड साइड में आपको रैंप दिख रहा है, इसी रैंप से आप अगर दिल्ली की तरफ से आ रहे होंगे तो अगर आपको ये इंटरसेक्शन क्रॉस करना है, सरफेस रोड नहीं लेना है, तो आप इसी रैंप के थ्रू आगे आ सकते हैं। और ये जो आपको सर्विस फ्लाईओवर दिख रहा है, आप इसको लेने के बाद इस इंटरसेक्शन को ऊपर से ही क्रॉस कर लेंगे, आपको सरफेस रोड में जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। और दूसरी तरफ आपको दिखाऊं तो रास्ता ब्लैक टॉप हो चुका है। पिछले वीडियो में भी मैंने आपको दिखाया था कि रास्ता ब्लैक टॉप हो गया। लेफ्ट साइड में आप देखिए रास्ता ब्लैक टॉप हो गया। यहाँ पे भी रैंप का काम शुरू हो चुका था, रिटेनिंग वॉल्स बन चुके हैं। राइट हैंड साइड में थोड़ा एडवांस स्टेज में है, लेफ्ट हैंड साइड में थोड़ा सा राइट हैंड साइड से पीछे वाले स्टेज में। यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में भी सर्विस फ्लाईओवर जो है उसको बनाया जा रहा है। अभी यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो बीच वाला फ्लाईओवर अभी बना नहीं है, मतलब बीच वाले फ्लाईओवर पे एलिवेटेड रास्ते का काम नहीं हुआ है। और यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में अगर आप देखेंगे तो आपको वर्कर्स काम करते हुए दिखेंगे। मुझे ये बताया गया कि इस इंटरसेक्शन में स्पेशली कम से कम 100 के करीब वर्कर्स लगे हुए हैं, चाहे आप उनको सबसे ग्राउंड लेवल के वर्कर्स मान लीजिए या उनके सुपरवाइज़र या उसके ऊपर भी जो मैनेजर्स होते हैं, तो टोटल यहाँ पे 100 के करीब वर्कर्स लगे हुए हैं इस अलाइनमेंट को पूरा करने के लिए। और इसका जो टारगेट है कि कब तक ये जो अंडरपास है उसको पूरा किया जाएगा, वो मैं आपको इस वीडियो के एंड में बताऊंगा। और यहाँ पे अगर आप सामने वाला जो पूरा सेक्शन देख रहे हैं, ये sector 102A है। अगर यहाँ से आप आगे जाएंगे, देखिए यहाँ पे भी मिट्टी को रखा गया, बाद में इसको भी लेवलिंग कर दिया जाएगा। यहाँ पे कुछ पाइपलाइंस हैं जो आपको दिख रहे होंगे पड़े हुए, वो पाइपलाइंस को बिछाना है। ये सामने नीचे की तरफ जो आप देख रहे हैं ये यहाँ पे बेसिकली सबवे बन रहा है। अंडरपास तो बनेगा ही बनेगा, बट अंडरपास के दोनों ही तरफ, एक तो 102A से sector 104 आने के लिए और sector 102 से sector 101 की तरफ आने के लिए, यहाँ पे ये सबवे का काम चल रहा है। ये अभी इसी तरफ का काम हुआ है, अभी दूसरे तरफ का काम शुरू नहीं हुआ है। ये एक्सपेक्टेड है कि ये जो सबवे आप देख रहे हैं ये फरवरी 2022 तक कंप्लीट कर दिया जाए। यहाँ सामने आप देखेंगे तो एक पिलर के ऊपर पियर कैप को आ, सेट किया जा रहा है और सेट करने के बाद पियर पियर कैप तो बन गया, उसके ऊपर एक छोटा सा बॉक्स बनता है, वो बॉक्स को बनाने का काम चल रहा है। आगे जहाँ पे आपको जेसीबी जाती हुई दिख रही है उसी जगह पे अंडरपास होगा। अभी मैं आपको यहाँ से राइट हैंड साइड भी ले जाकर दिखाऊंगा और लेफ्ट हैंड साइड भी ले जाकर दिखाऊंगा कि अंडरपास में एक्चुअली में कितना काम हो गया है। बीच का जो आपको पिलर दिख रहा है यहाँ से आठ स्पैन, मतलब आठ स्पैन की जगह आप यहाँ पे, क्योंकि अंडरपास है तो आठ एट पैनल इधर होंगे और eight panel left hand side में होंगे। राइट हैंड साइड वाला पैनल आपको यहाँ पे दिख रहा है जहाँ पे कंक्रीट का, करने का काम चल रहा है। तो राइट में भी यहाँ पे जो आपको दिख रहा है यहाँ पे एट पैनल्स होंगे और लेफ्ट में भी अंडरपास के एट पैनल्स होंगे। तो कितना काम हो गया दोनों तरफ अभी मैं आपको वो दिखाने वाला हूँ। अब अगर यहाँ से मैं स्ट्रेट चले जाऊँगा तो लेफ्ट हैंड साइड में जो सेक्टर है वो sector 102 है और राइट हैंड साइड में जो सेक्टर है वो 102A सेक्टर है। आप देख सकते हैं यहाँ पे वाटर लेवल जो है वो बहुत ऊंचा है और ये इस तरफ का नॉर्मल है वाटर लेवल। अब यहाँ से अगर हम आगे जाते हैं तो आपको लेफ्ट और राइट हैंड साइड में काफ़ी सारे हाई राइज बिल्डिंग दिख रही होंगी, वो यहाँ का रेसिडेंशियल अपार्टमेंट है। इसमें से कुछ already ready to move in stage में है और कुछ अंडर कंस्ट्रक्शन स्टेज में है। यहीं से अगर लगभग मैं एक किलोमीटर आगे चले जाऊँगा तो उसके बाद अपर dwarka expressway आ जाता है। यहाँ पे अगर आप नीचे देखेंगे तो पैनल्स लगाए जा रहे हैं, जैसे एलिवेटेड रास्ते में फ्लाईओवर्स होता है, एक पिलर से दूसरे पिलर तक, उसको हम स्पैन बोलते हैं। तो यहाँ पे जो सरफेस रोड है इसमें पैनल्स के थ्रू काम हो रहा है। तो इस तरफ का जो सेक्शन है इसमें तकरीबन तीन पैनल कंप्लीट कर दिया गया है, चौथे पैनल को कंप्लीट करने का काम चल रहा है। और अभी मैं जैसे जैसे आपको नीचे दिखाऊंगा तो आपको समझ में आ जाएगा कि पैनल क्या होता है। बेसिकली जो सरफेस रोड है उसको कंक्रीट कर देते हैं और कंक्रीट करने के बाद वो एक एक जो पैनल है उसको कंप्लीट करते जाते हैं और फिर अंडरपास की तरफ जाएंगे। अभी अंडरपास का जो मेन सेक्शन है उसमें एक्सकेवेशन का काम अभी होना बचता है। आप मान के चलिए कि जनवरी 2022 में वो बीच वाला जो सेक्शन है उसमें भी एक्सकेवेशन का काम आपको दिख जाएगा होता हुआ, और जब वो होगा तो मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा। आगे अगर आप देखेंगे तो जहाँ पे बीच में जो मेन डिवाइडर है रोड के बीच में, वहाँ पे गैप दिख रहा है, वहीं से शुरू हो रहा है द्वारका एक्सप्रेसवे वाला अलाइनमेंट। और नीचे ये देखिए एक स्पैन यहाँ पे कंप्लीट हो गया है, देखिए यहाँ पे एक स्पैन कंप्लीट हो गया है। उसके बाद हम जैसे जैसे पीछे जाएंगे तो आपको दिखता रहेगा कि क्या क्या स्पैन कंप्लीट हो गया। रिटेनिंग वॉल्स दोनों ही तरफ यहाँ पे कंप्लीट हो गए हैं।
हालांकि रिटेनिंग वॉल्स को और भी ऊंचा किया जाएगा, बट एक सेट ऑफ रिटेनिंग वॉल को यहाँ पे कंप्लीट कर दिया गया है। इसी तरह आगे यहाँ पे जो भी सर्विसेज को मूव करना था उन सर्विसेज को ऑलरेडी मूव कर दिया गया है। लेफ्ट हैंड साइड में अगर आप देखेंगे तो जहाँ पानी जमा हुआ आपको दिख रहा है, यहाँ पे हाई टेंशन वायर को अंडरग्राउंड कराया गया था। उस टाइम पे हुडा एडमिन हुआ करते थे यशपाल यादव सर, जिन्होंने बहुत हेल्प किया था सारे हाई टेंशन वायर्स को अंडरग्राउंड करवाने के लिए। और यहाँ पे आप देखिए जो वाटर टेबल है वो बहुत हाई है, तो ये नॉर्मल वाटर टेबल है यहाँ का। यहाँ पे अगर आप कुछ इन्वेस्टमेंट करने का सोच रहे हैं या घर लेना चाहते हैं तो एक बार मुझसे सलाह ज़रूर कर लें। मेरा नंबर नीचे दिया हुआ है, आप मुझसे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं या आप मुझे कॉल भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊं तो एक्सकेवेशन का काम आपको दिख रहा है यहाँ से। यहाँ से जो दूसरा पोर्शन है इसके बीच में भी आप मान के चलिए कि सात के करीब और पैनल होंगे जिसको बनाया जाएगा और उन्हीं पैनल के ऊपर फिर रास्ता भी होगा आगे जहाँ पे आपको ट्रैफिक मूव होता हुआ दिख रहा है। अभी मैं आपको वो भी दिखाऊंगा। तो इस तरफ चौथे पैनल पे काम चल रहा है, यहाँ से चार पैनल और आगे है और जो दूसरा तरफ है वहाँ से तीन पैनल और आगे आना है। तो टोटल सेवन पैनल्स के काम होने बाकी हैं। ये देखिए यहाँ पे तीन पैनल्स को कंक्रीट कर दिया गया है, नीचे आपको कंक्रीट दिख रहा होगा सारा सरफेस, और इवन रिटेनिंग वॉल का भी काम कर दिया गया है, लेफ्ट और राइट में आपको दिखेगा वो। अब यहाँ से जैसे मैं आगे आपको दिखाऊंगा तो देखिए फोर्थ पैनल पे कंक्रीट करने का काम चल रहा है और उसके बाद दूसरे फोर्थ पैनल का ही जो दूसरा हिस्सा है वहाँ पे नीचे सरियों को बिछाया जा रहा है, उसके बाद उसको भी कंक्रीट करेंगे। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पे सौ के करीब वर्कर्स हैं जिसको अलाइन किया गया है इस सेक्शन को कंप्लीट करने के लिए। और इस सेक्शन को कंप्लीट करने का जो टाइमलाइन है वो मार्च से लेकर अप्रैल 2022 का है। तो अभी से लेके साढ़े चार महीने के करीब का टाइम है हमारे पास, साढ़े तीन से साढ़े चार महीने के करीब का टाइम है लगभग। यहाँ पे आप देखिए यहाँ पे सरिये बिछाए जा रहे हैं और उसके बाद उसको कंक्रीट करेंगे। ये सरफेस जो रोड होगा अंडरपास का, ये वो वाला काम चल रहा है। इससे ठीक पहले वाले सेक्शन में अगर आपने देखा तो उसको कंक्रीट किया जा रहा था, उसमें सीमेंट डाला जा रहा था, मिक्सचर डाला जा रहा था सीमेंट का कंक्रीट करने के लिए। और यहाँ पे अगर आप देखें तो लेफ्ट हैंड साइड में आगे देखिए आपको एक गड्ढा दिख रहा है। तो इतना ही एक्सकेवेशन करने के बाद वाटर टेबल क्योंकि हाई है तो पानी बिल्कुल यहाँ पे निकल जाता है। अब यहाँ से हम आगे चलते हैं। यहाँ पे आप देखिए कि जो सेक्शन है ये यहाँ से लेकर आगे तक ये पूरा सेक्शन अभी एक्सकेवेशन यहाँ पे होना बचा हुआ है। बीचों बीच में आप देखिए लेफ्ट और राइट में आपको पिलर दिख रहा है, ठीक उसके नीचे एक्सकेवेशन होगा और वहीं से अंडरपास गुजरेगा। वो एक्सकेवेशन अभी हुआ नहीं है, उसका काम होना बचता है अभी। और इसका जो काम होना है ये आप मान के चलिए कि जनवरी 2022 में आपको ये सारा पोर्शन, ये जो आप देख रहे हैं नीचे, ये सारा पोर्शन जो है यहाँ पे भी एक्सकेवेशन का काम आपको दिख जाएगा। और यहाँ पे ऊपर सरफेस रोड होगा और सरफेस रोड होगा ऊपर तो ऊपर में कंक्रीट किया जाएगा, नीचे भी कंक्रीट होगा। ये नीचे जो आप गड्ढा जैसा देख रहे हैं पिलर के ठीक पास, वो एक एक्चुअली मिडिल पार्ट है। और यहाँ से जो आगे वाला पोर्शन है यहाँ पे पाँच स्पैन ऑलरेडी, पाँच स्पैन या पाँच पैनल ऑलरेडी कंप्लीट कर दिया गया है।
तीन पैनल और कंप्लीट करना बचा हुआ है। अब यहाँ पे आप देखिए एक्सकेवेशन होने के बाद यहाँ पे ये सारा रास्ता जो है आगे तक कंक्रीट कर दिया गया है। तो इस ये वाला जो सेक्शन है यहाँ पे पाँच के करीब पैनल को कंक्रीट कर दिया गया है। लेफ्ट हैंड साइड में sector 104 है और राइट हैंड साइड में sector 101 है। इसी पॉइंट से अगर हम आगे चले जाएंगे तो 5.1 किलोमीटर्स के बाद हीरो होंडा चौक आ जाएगा और यहीं से लगभग 200 मीटर आगे चले जाएंगे तो वहीं पे जो ओल्ड गुड़गांव का मेट्रो अलाइनमेंट होगा जो प्रपोज्ड है उसका स्टेशन यहाँ पे आएगा और उसी के राइट हैंड साइड में मेट्रो डिपो प्रपोज्ड है। बट इसका काम कब शुरू होगा इसका भगवान ही मालिक है। सेंटर के पास फाइल गया हुआ है फाइनल अप्रूवल के लिए, अब वो अप्रूवल आने के बाद ही काम शुरू होगा। यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि पांच पैनल का काम ऑलरेडी कंप्लीट कर दिया गया है, तो ये पांच पैनल आपको सामने दिख रहे हैं और उसके बाद ये छठा पैनल जहाँ पे बनेगा वहाँ पे देखिएगा आप तो एक्सकेवेशन का काम चल रहा है। आगे आप देखेंगे जैसा कंक्रीट किया हुआ है और नीचे जो मिट्टी आपको दिख रही है वहाँ पे भी वैसे ही कंक्रीट कर दिया जाएगा। तो देखिए ये एक पैनल यहाँ पे कंक्रीट कर दिया गया है, उसके बाद सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ पांच पैनल यहाँ पे कंप्लीट कर दिया गया है। रिटेनिंग वॉल्स का भी जो काम है लेफ्ट और राइट साइड में रिटेनिंग वॉल का काम कर दिया गया है। जैसे यहाँ पे आप राइट हैंड साइड में देखेंगे तो रिटेनिंग वॉल का काम इस वाले पैनल पे नहीं हुआ है, तो नेक्स्ट एक दो हफ्ते में आप देखेंगे तो वहाँ पे भी रिटेनिंग वॉल का काम कंप्लीट कर दिया जाएगा। तो जो हाइट है इसकी ये ऊपर तक आएगी रिटेनिंग वॉल की। तो अभी इसके जो आपको लेफ्ट हैंड साइड में पूरा पैच दिख रहा है रिटेनिंग वॉल का, उसको अभी और ऊपर उठाया जाएगा। ये जो फिफ्थ पैनल आपको दिख रहा है जहाँ पे काफ़ी सारे वर्कर्स आपको दिख रहे होंगे, इसके अगर आप राइट हैंड साइड और लेफ्ट हैंड साइड देखेंगे तो रिटेनिंग वॉल का काम हुआ ही नहीं है यहाँ पे, तो अभी ये भी किया जाएगा। और फिफ्थ पैनल यहाँ पे ख़त्म हो जाता है। उसके बाद ये जो मिट्टी वाला रास्ता आपको दिख रहा है पूरा एक्सकेवेट किया हुआ, ये छठा पैनल है। छठा पैनल के बाद जैसे जैसे मैं पीछे जाऊँगा तो सातवां और आठवां, तो यहाँ पे तीन पैनल जो है, जैसे जहाँ पे जेसीबी डिग कर रही है आप देखिए यहाँ तक ये पूरा छठा पैनल, छठा पैनल है। उसके बाद सातवां और आठवां पैनल एग्जैक्टली जो मिड पॉइंट है जहाँ पे मेन कैरेजवे का पिलर है उसके बीचों बीच जाके वहाँ पे ख़त्म हो जाएगा। तो यहाँ पे यहाँ से आगे तक आठ पैनल जिस पे काम चल रहा है। और यहाँ से एग्जैक्टली इस पॉइंट से अगर हीरो होंडा चौक जाते हैं तो 5.8 किलोमीटर्स का डिस्टेंस है, जिसमें से जो जीएमडीए बना रही है अप टिल उमंग भारद्वाज चौक वो 3.6 किलोमीटर का उसका डिस्टेंस है। और उमंग भारद्वाज चौक से हीरो होंडा चौक तक जो एनएचएआई बनाएगी वो 2.2 किलोमीटर्स का डिस्टेंस होगा। बहुत सारे व्यूअर्स हैं जो मुझे मैसेज करके बार बार बोल रहे थे कि हीरो होंडा चौक तक का भी वीडियो बनाओ और वहाँ पे क्या अपडेट है उसके बारे में भी बताओ। तो यहाँ से मैं नेक्स्ट वीडियो जो है वो हीरो होंडा चौक तक का भी बना चुका हूँ ऑलरेडी। अगर आप मुझे ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करेंगे और इस वीडियो पे कितना व्यू आता है वो मुझे दिखेगा, अगर अच्छा व्यू आता है इस वीडियो पे तो मैं सेकंड वीडियो जो है यहाँ से हीरो होंडा चौक का जो मैं ऑलरेडी रिकॉर्ड कर चुका हूँ उसको भी मैं इमीडिएटली पब्लिश कर दूंगा आप सबके लिए, ताकि आप सबको एक अपडेटेड इन्फॉर्मेशन मिल जाए। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये जेसीबी मशीन जो है ये एक्सकेवेशन करके ट्रक में ये मिट्टी को लोड कर रही है, क्योंकि यहाँ पे ये जो छठा पैनल बनना है नीचे वो वैसे ही यहाँ से एक्सकेवेशन करते करते फिर राइट हैंड साइड की तरफ मूव करेंगे। और सिक्स्थ, सेवेंथ, एट्थ पैनल इस तरफ में बनना है।
उसके बाद एलिवेटेड रास्ते का काम वहाँ से ऊपर से फिर क्रॉस करेगा। और यहाँ पे अगर आप दिखाऊँ मैं आपको घूम कर, तो देखिए जो सामने आपको पिलर दिख रहा है बड़ा वाला, जिस पे आपको सर्विस फ्लाईओवर्स दिख रहे हैं, उसके बाद जो पिलर है वहाँ तक आठ टोटल नीचे पैनल्स हैं और उसके बाद फिर आठ पैनल है। मतलब टोटल जो अंडरपास का जो पैनल है वो आठ और आठ सोलह पैनल्स हैं, जिसमें एक तरफ आठ है और दूसरी तरफ आठ है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं एक्सकेवेशन चल रहा है ऑलरेडी। जो पहले काम रुका हुआ था Package 3 और Package 4 में कि नहीं नज़र आते थे लेबर्स, काम होता हुआ नहीं नज़र आता था, वो काम अब होता हुआ नज़र आने लगा है। काम ने स्पीड पकड़ लिया है। अब मेन अगर आप लेफ्ट हैंड साइड में ऊपर की तरफ देखिए तो वहाँ पे भी आपको एलिवेटेड रास्ते का काम दिख रहा है, बट वहाँ पे ट्रस लगा के काम किया जा रहा है, वहाँ पे लॉन्चर को नहीं लगाया गया है। और वहाँ पे आप देखेंगे तो तकरीबन पाँच के करीब पिलर हैं। पाँच पिलर के बाद ट्रस जो है इस सेक्शन में यहाँ पहुँच जाएगा। और यहाँ से अगर हम आगे राइट हैंड साइड की तरफ मुड़े तो वापस हम उस सेक्शन में पहुँच जाएंगे जहाँ से आप स्ट्रेट अगर आगे जाएंगे फ्यूचर में तो आप हीरो होंडा चौक की तरफ जा सकते हैं। अब यहाँ पे मैं आपको धीरे धीरे करके आगे ले जाऊँगा नीचे से, ताकि आपको क्लियर विजन मिले कि क्या काम चल रहा है। ये वाला जो सेक्शन है इसमें एक्सकेवेशन का काम चल रहा है। लेफ्ट हैंड साइड में आप देखिए वापस से पानी आ गया था, तो पानी भर जाता है क्योंकि यहाँ पे वाटर टेबल जो है वो काफ़ी ऊंचा है, हाई है वाटर टेबल। अब मैं बिल्कुल पास से आपको ले जाऊंगा और आपको क्लियरली दिखेगा कि कितना काम चल रहा है यहाँ पे। आप यहाँ पे कुछ लाइंस देखेंगे, ये वायर्स है और पाइपलाइंस है पानी को एक्सकेवेट करने के लिए यहाँ पे। और यहाँ से धीरे धीरे करके जैसे जैसे आप आगे जाएंगे तो आपको दिखेगा कि कंक्रीट हो चुका है रास्ता। राइट हैंड साइड में आप यहाँ पे देखेंगे तो High Tension Towers भी हैं। वो जो आपको पिलर दिख रहा है राइट हैंड साइड में हाई टेंशन टावर का, वहीं पे उसको अंडरग्राउंड किया गया था और उसके बाद उसको sector 101 से हाई टेंशन वायर को अंडरग्राउंड करने के बाद sector 102 की तरफ ले जाया गया था। यहाँ पे लेफ्ट और राइट साइड में जो आपको एक्सकेवेटेड एरिया दिख रहा है इसको फिल कर दिया जाएगा और फिल तभी होगा जब यहाँ पे अंडरपास का काम कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद इसको फिल करेंगे। लेफ़्ट और राइट में ये जो मिट्टी वाला रास्ता दिख रहा है यहाँ पे भी कंक्रीट होना पूरा बचा हुआ है। और यहाँ से जैसे जैसे मैं आगे जाऊँगा आपको क्लियर विजन मिल जाएगा कि क्या होने वाला है यहाँ पे। ये जो आपको अंडरपास दिख रहा है इसके भी लेफ्ट और राइट साइड में दोनों ही तरफ सर्विस लेन होंगे। और यहाँ से जैसे जैसे हम आगे जाएंगे आप देख सकेंगे कि राइट और लेफ्ट वाले जो सरिये आपको दिख रहे हैं एक्सपोज्ड वाले जो ऊपर की तरफ, उसमें रिटेनिंग वॉल का काम नहीं हुआ है। लेकिन जैसे जैसे हम आगे जाएंगे लेफ्ट हैंड साइड में देखिए यहाँ पर रिटेनिंग वॉल का काम हो चुका है, लेकिन इसको अभी और ऊपर उठाना है। राइट हैंड साइड में यहाँ पर रिटेनिंग वॉल का काम नहीं हुआ है। यहाँ पे अगर आप लेफ्ट हैंड साइड में रिटेनिंग वॉल देखेंगे जो आपको दिख रहा है उसकी हाइट देखिए ज़्यादा है, तो एक एक स्लैब करने के बाद रिटेनिंग वॉल की हाइट को इंक्रीज़ किया जा रहा है। राइट हैंड साइड में काम चल रहा है ऑलरेडी। देखिए यहाँ पे यहाँ पे राइट हैंड साइड में आपको दिखेगा कि कंक्रीट करने का जो प्रोसेस होता है, लकड़ियों से इसको बाइंड कर दिया गया, अब इसके ऊपर सीमेंट डालेंगे अंदर और इसको कंक्रीट करेंगे। अब यहाँ से अगर मैं आपको आगे दिखाऊँ तो लगभग 900 मीटर के बाद आगे आपको एक बीचों बीच देखिए हाई राइज अपार्टमेंट दिख रहा है। तो यहीं से आगे जाएंगे तो रेलवे ट्रैक आ जाएगा। और ये जो पूरा सेक्शन आप देख रहे हैं जहाँ आपको पानी दिख रहा है पूरा, ये sector 101 है।
और रोड को क्रॉस करने के बाद डायगनली जो अपोजिट सेक्टर है वो sector 102 है वहाँ पे। और राइट हैंड साइड में जहाँ पे मैं हूँ इस वक्त, उसके राइट हैंड साइड में जो आपको सेक्टर दिख रहा है ये sector 104 है। ये पूरा व्यू देखिए आप। तो अगर आप हीरो होंडा चौक की तरफ से आ रहे होंगे तो आप इसी रास्ते से आएंगे, अंडरपास लेंगे यहाँ पे, और अंडरपास लेने के बाद आप sector 102 के पास चले जाएंगे। अगर आपको sector 102 नहीं जाना है और कोई सेक्टर जाना है तो आप सरफेस रोड लेकर मेन dwarka expressway के जो सरफेस रोड है वहाँ से आप राइट टर्न ले सकते हैं दिल्ली की तरफ जाने के लिए, या यहाँ से आप लेफ्ट टर्न ले सकते हैं दिल्ली की तरफ जाने के लिए। और सामने आपको जो हाई राइज अपार्टमेंट्स दिख रहे हैं वो sector 102 और 102A के हाई राइज अपार्टमेंट है। राइट हैंड साइड वाला जो आपको हाई राइज अपार्टमेंट दिख रहा है, रेसिडेंशियल अपार्टमेंट है, वो उसी के पीछे के तरफ माँ शीतला माता रिसर्च मेडिकल सेंटर आएगा, जिसका काम 2023 में शुरू होगा। अब यहाँ पे मैंने आपको ऑलरेडी दिखा दिया था, अब मैं वापस से टर्न करता हूँ। ये आप देखेंगे तो छोटे-छोटे आपको ड्रेन वाले बॉक्सेस भी दिखेंगे। ऑलरेडी ड्रेन का काम यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है, दोनों ही तरफ, लेफ्ट में भी और राइट में भी। और इसी पोर्शन से अगर आप स्ट्रेट जाते हैं, देखिए यहाँ पे जो आपको नीचे सेक्शन दिख रहा है जहाँ पे रिटेनिंग वॉल ख़त्म हो रहा है और उसके बाद कंक्रीट किया हुआ है पूरा रास्ता, देखिए लेफ्ट और राइट साइड में। तो ये जो रास्ता कंक्रीट किया गया है यहाँ से लेकर आगे तक, उस पोर्शन से जीएमडीए का काम शुरू हो जाता है। एनएचएआई का जो काम है वो इसी पोर्शन तक है जहाँ पे आपको मिट्टी दबी हुई दिख रही है। इसके बाद सारा का सारा जो अलाइनमेंट है हीरो होंडा चौक जाने के लिए, यहाँ से लेकर आगे उमंग भरद्वाज चौक तक, वो सारा का सारा जीएमडीए कर रही है, यानी कि हरियाणा गवर्नमेंट के अंडर में आ रहा है। और इसका भी टाइमलाइन जो है वो मैं आपको डिटेल में बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में। फिलहाल अगर आप हीरो होंडा चौक की तरफ से आ रहे होंगे तो देखिए ये जो लेफ्ट और राइट में कंक्रीट किया हुआ रास्ता दिख रहा है आपको, इसी रास्ते से आप होते हुए जीएमडीए वाले पोर्शन को यहाँ पे क्रॉस करेंगे। देखिए ये जो सेक्शन है जहाँ पे सीमेंट खत्म हो रहा है, सीमेंटेड रास्ता खत्म हो रहा है, यहाँ से आगे फिर एनएचएआई जो द्वारका एक्सप्रेस है वो बना रही है। तो इसका अंडरपास यहाँ से शुरू होता है बेसिकली। फिर आप रैंप से यहाँ पे नीचे जाएंगे, आप चाहें तो सरफेस रोड से भी जा सकते हैं, और अगर आपको रोड क्रॉस करना है तो आप रैंप के नीचे से जाएंगे अंडरपास लेते हुए, और यहाँ से मेन dwarka expressway का जो एलिवेटेड रास्ता है और जो सरफेस रोड है उसके नीचे से भी होते हुए आप यहाँ से आगे चले जाएंगे। देखिए, और मुझे ये भी बताया गया कि जिस तरीके से काफ़ी सारे अंडरपासेस है गुड़गांव में जो बारिश के टाइम पे फ्लडेड हो जाते हैं, यहाँ पे वो प्रोविजंस किए हुए हैं जिसके वजह से फ्लड ना हो, फ्लडिंग जैसा सिचुएशन यहाँ पे ना हो। दो लो लाइंग है, यहाँ पे वाटर टेबल बहुत हाई है, बट फिर भी आप देखेंगे जब ये बन जाएगा पूरा अंडरपास तो यहाँ पे पानी वानी जमने की स्थिति नहीं होगी। और वीडियो के बिगनिंग में मैंने आपसे बताया था कि मैं आपको वीडियो के एंड में या वीडियो में कहीं पे बताऊंगा कि इस अंडरपास का टाइमलाइन क्या है। तो आप मान के चलिए कि मार्च से लेकर अप्रैल 2022 तक, यानी कि अभी से नेक्स्ट 4 टू 5 मंथ्स तक आप मान के चलिए कि ये इसमें जितना भी सिविल वर्क है वो सब कुछ कंप्लीट हो जाएगा, फिनिशिंग का काम चल रहा होगा। तो मार्च 2022 से लेके अप्रैल 2022 तक का टाइमलाइन है जो इंटरनल कॉन्ट्रैक्टर ने यहाँ पे रखा हुआ है इस अंडरपास को कंप्लीट करने के लिए।
आप अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। और अगर आप हीरो होंडा चौक वाला वीडियो देखना चाहते हैं यहाँ से और उसके अलाइनमेंट में कितना काम हो गया है, कितना काम रहता है, वो सब देखना चाहते हैं, उसके बारे में जानना चाहते हैं और उसका क्या टाइमलाइन है वो भी जानना चाहते हैं, तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। जितने ज़्यादा कमेंट्स आएंगे, जितने ज़्यादा रिक्वेस्ट आएंगे, मैं उतनी जल्दी वो वीडियो बनाकर, वीडियो ऑलरेडी बन चुका है फ़िलहाल, उतनी जल्दी मैं पब्लिश कर दूंगा उस वीडियो को कि वो वीडियो आप तक पहुँच जाए। और जैसा कि मैं हमेशा कहता हूँ कि जब तक जोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं अगले वीडियो में।